वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि तुम्हारे पीछे पीछे परछाई बनकर घूम रहा है यह एक देवता, यह दिव्य शक्ति जो आपको मालामाल करने के लिए आपके पीछे पीछे घूम रहा है। दोस्तों, यदि आप उनके संकेत को नजरअंदाज कर देंगे तो जीवन भर रोते रहेंगे। इस बात की फुल गारंटी है, क्योंकि यह देवता आपके जीवन में आपको सिर्फ और सिर्फ खुशियां देने के लिए आए हैं। और दोस्तों, यह सब कुछ आपके अच्छे कर्मों का फल है और वही फल आपको देने के लिए यह देवता आपके पीछे पीछे घूम रहे हैं, लेकिन आप उनके संकेत को नजरअंदाज कर रहे हैं। यह कार्य आपको बहुत बड़ा भारी पड़ने वाला है, इसीलिए आज के इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देख लेना। यह वीडियो नहीं, आपके लिए भगवान का दिया हुआ एक वरदान है, तभी यह वीडियो आपके सामने आया है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा। दोस्तों, यह दिव्य शक्ति आपके पीछे पीछे घूम रहा है और आने वाले अगले 3 दिनों के अंदर आप सभी के जीवन में बहुत बड़ा बदलाव करने वाली है। एक शब्दों में कहें तो यह आपके जीवन में प्रवेश करने वाले हैं। यह शक्ति का साया आपके सर पर होने वाला है। यह शक्ति आप पर परछाई बनकर आपके साथ चलने वाली है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों होने वाला है और कौन है यह शक्ति जो आपको पजाएं बनने वाली है? जी हां प्यारे दोस्तों, आप बहुत ही सहीने हैं। ऐसा ही घटना आपके साथ होने वाला है। यूं कहें तो ऐसा चमत्कार आपके साथ होगा कि प्यारे दोस्तों, आप भी अपने कानों पर विश्वास नहीं कर पाएंगे। प्यारे दोस्तों, जिन लोगों को यह बातें मजाक लग रही हैं, उन्हें जीवन भर पछताना पड़ जाएगा, क्योंकि वे जाने अनजाने में ऐसी गलती कर जाएंगे जो उन्हें इस दौरान भूल कर भी नहीं करनी है। कौन सी गलती है प्यारे दोस्तों जो आपको इस समय नहीं करनी है, इसके बारे में भी आगे हम आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपका अपने जीवन का सबसे मुश्किल समय आपने देखा है। आपके जीवन का सबसे बड़ा जो बुरा जिन रहा है उसे आप कभी भूल नहीं पाए हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, और ऐसी दिन को कोई भला कैसे सकता है। तो प्यारे दोस्तों, ठीक उसी प्रकार आपको बता दें कि यह समय जो आपके जीवन में आने वाला है उसे भी आप अपने 7 जन्मों तक भूल नहीं पाएंगे, क्योंकि ऐसा ही समय आपके जीवन में आ रहा है। प्यारे दोस्तों, जो शक्ति आपका पर छाया बनकर घूमेगी, सुनकर उन्हें जानकर उनका चमत्कार ही घटनाओं देखकर आपके पैरों तले जमीन खिसक सकता है और आप यही कहेंगे कि धन्य है प्रभु, आपकी लीला अपरंपार है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही नहीं है। कुछ ऐसा यह शक्ति आपके जीवन में करने वाली है, कुछ ऐसा चमत्कार आपको दिखाई देने वाला है।
प्यारे दोस्तों, जो चमत्कार आपको नजर आने वाला है वे धरती का बहुत ही बड़ा चमत्कार होने वाला है। कलयुग का, का सबसे बड़ा घटना आपको नजर आने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि आपकी जिंदगी का सबसे सुनहरा समय आपको मिल ले जा रहा है। जो बहुत ही भाग्यशाली होते हैं उनके साथ ही शक्ति का साया होता है। जी हां प्यारे दोस्तों के साथ धरती पर छाई कर कदम से कदम मिलाकर चलती है। प्यारे दोस्तों, जिनके कर बड़े ने होते हैं उन पर ईश्वर प्रसन्न होते हैं हैं और प्यारे दोस्तों, जो लोग कभी किसी के बुरे के लिए नहीं सोचते हैं, जब भी लोग किसी की परिस्थितियों व देकर मजाक नहीं उड़ाते हैं, उन लोगों के साथ ईश्वर हमेशा खड़े रहते हैं। उनके जीवन की जो समस्याएं आती हैं उनमें ईश्वर का पूरा साथ होता है है कि आप उन परेशानियों से लड़कर उन परेशानियों को समाप्त कर दें। इसके लिए आपको ईश्वर सही रास्ता दिखाते हैं और कई सारे अनुभवों का ज्ञान देते हैं। आपको जीवन में उचित व्यक्तियों के आपके पास जोड़ते हैं, जो व्यक्ति आपके लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकते हैं। आपके समस्याओं में वह व्यक्ति बहुत ही आपकी मदद करता है। तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, आपका भी बहुत ही अच्छा है। और प्यारे दोस्तों से के साथ आपको बता दें कि आपने पिछले समय में कोई बहुत ही अच्छे कर्म किया होगा, जिसके चलते इस पर छाई का साथ आपको मिला है, इस सत्य का साथ आपको प्राप्त हुआ है। प्यारे दोस्तों, यदि आपने यह चार से पांच कम पिछले चार महीनों के अंदर यदि किया है तो प्यारे दोस्तों, यहां परछाई आपका साथ जरूर देखना, आपके साथ कदम से कदम मिलाकर जरूर चलेगी। इस चक्की का साथ आपको मिलेगा, जिसके चलते आप अपनी जिंदगी में हर एक खुशियों को प्राप्त कर पाएंगे। जैसा चाहेंगे वे सब कुछ आपको प्राप्त होगा। आपका हर एक सपना भी पूरा होगा। साथ ही दोस्त, जो लोग इस समय आग से चलते हैं उनका वे अब वर्ष होने वाला है। उन्हें भी अब समझ में नहीं आने वाला है कि आपके जीवन में तना अचानक से बदलाव से हो गया है। आप अपनी जिंदगी में इतना खुशहाल कैसे रहने लगे हैं, आपको इतना सब कुछ कैसे प्राप्त हो गया है जो आपको इस दौरान यह की देने वाली है। तो आइए प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी भगवान शिव शंकर के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा से लाइक जरूर कर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन फिर वे भाव के साथ कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें। प्यारे दोस्तों, महादेव के आशीर्वाद से आपकी जिंदगी में कोई कमी नहीं होगी। महादेव का पूरा साथ आपको प्राप्त होगा। तो प्यारे दोस्तों, आप जरूर लिखेगा। तो प्यारे दोस्तों, आइए सबसे पहले उन चार कार्यों के बारे में जानते हैं। यदि आपने पिछले चार महीनों में किया है तो उसका कैसा परिणाम आपको मिलेगा। तो प्यारे दोस्तों, पहला जो कार्य है वे है प्यारे दोस्तों, यदि आपने पिछले चार महीनों के अंदर किसी व्यक्ति का पैसों से संबंधित मदद किया है यदि आप पैसों की जरूरत को किसी व्यक्ति के केली साथ दिया है, फिर चाहे वह अर की मदद हो, फिर चाहे दो हजार की यदि आपने किया है, इसका बहुत ही अच्छा परिणाम आपको दिखाई देने वाला है। प्यारे दोस्तों, जो पैसा आपने दिया था उसका दो गुना फल और लाभ आपको दिखाई देने वाला है। आपका किया गया या गर्म आपको पूरी तरह से मालामाल बना देगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल से हैं। इसके साथ ही प्यारे दोस्तों, जो दूसरा कर्म है वे है प्यारे दोस्तों, यदि आपने पिछले चार महीनों के अंदर किसी भी बेजुबान की मदद की है तो प्यारे दोस्तों, इसका परिणाम आपको दिखाई देने वाला है। खुशी भरे जीवन की आपको प्राप्ति होने वाली है। जी हां प्यारे दोस्तों, यदि आपने किसी भी बेजुबान जानवर का किसी प्रकार से यदि मदद किया है, उन्हें इन चार महीनों के अंदर यदि कुछ भी खिलाया है, आप निम्न छत पर पंछियों के लिए पानी व दाना यदि रखा है, इससे ईश्वर बहुत ही प्रो हुए हैं। जिन लोगों ने ऐसे कार्य किए हैं उसका बहुत ही अच्छा परिणाम आपको नजर आएगा। इसके साथ ही प्यारे दोस्तों, जो तीसरा वह महत्वपूर्ण कार्य है में है, तो किसी भिखारी यह साधु संत या किसी गरीब व्यक्ति को यदि आपने कुछ भी दान दिया है की जाए तो पैसे वरदान हो या फिर अन्न का दान, यदि आपने ने पिछले चार महीनों के अंदर किया है प्यारे दोस्तों, इसका बहुत ही अच्छा परिणाम आपको प्राप्त होने वाला है। उनकी दुआएं आपको मिलने वाली हैं, जो आपको जीवन में बहुत ही आगे लेकर जा रही है और सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंच जाएंगे। लोग भी आपको देखकर बहुत ही आश्चर्यचकित रह जाएंगी और इसमें कोई भी आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुना है। वही चौथा जो कार्य है, यदि आपने पिछले चार महीनों के अंदर किया है, इसका भी बहुत ही छह वर्ष फल आपको प्राप्त होगा। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि साहब को यदि लोग घर में देख लेते हैं तो उसे मार पीट कर भगा देते हैं या उन्हें जान से मार देते हैं। तो प्यारे दोस्तों, वही साफ यदि बाहर आपको नजर आया है, जी हां प्यारे दोस्तों, इस समय मतलब कि इन चार महीनों के अंदर यदि साहब आपकी आंखों के सामने आया है तो प्यारे दोस्तों, यह बहुत ही बढ़िया शुभ संकेत आपके जीवन के लिए उसका फल अब आपको प्राप्त होने वाला है। यदि पिछले चार महीनों के अंदर आपने कोई साफ देखा है, इसका मतलब है कि यह शक्ति आपका पर जाए बनकर आपके साथ घूम रही है और आपको उन गलतियों से दूर बनाकर रखेगी जो आपकी ने बड़े ही नुकसानदायक है, जो व्यक्ति आपके लायक नहीं है, जो व्यक्ति आपका भोलेपन का फायदा उठाते हैं। अब यह सख्ते उन्हें बहुत ही बढ़िया सबक सिखाने वाली है, जो उन्हें ना का जीवन भर याद रहेगा कि किसी व्यक्ति से पाला पड़ा है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में अब कई सारा बड़ा चमत्कार आपको नजर आने वाला है। प्यारे दोस्तों, जिन लोगों ने आपका बुरा किया है, यह शक्ति आपसे उनका भी ऐसा दिन देखो आएगी कि उन्हें भी अपने के पर पछतावा रहेगा कि उन्होंने जाने अनजाने ने यह कौन सी गलती कर दी है। जो लोग आपको खुद से नीचा समझते हैं, जिन लोगों को लगता था कि आप कमजोर व्यक्ति हैं, आप कभी कुछ क्या उखाड़ पाएंगे अन्यथा। लेकिन यदि इस दौरान आपके साथ कोई भी कुछ भी गलत करने का प्रयास करेगा, यह पर परछाई ही उनका मुकाबला करेगी। यह सत्य जवाब का पर शायद बनकर साथ दे रही है, आपके साथ घूम रही है। किसी नए लोगों से मिलकर आपको कुछ ज्ञान की बातें पता चलेंगी। ध्यान दें कि आप किसी भी मामले में, फिर चाहे ट्रेन जीवन हो या वैवाहिक जीवन या पारिवारिक रिश्तों में, कोई भी फैसला जल्दबाजी या भावुकता में ना ले, अन्यथा बाद में आपको पछताना पड़ेगा। प्यारे दोस्तों, यदि समय है ने आपकी भावनाओं का भी कोई व्यक्ति फायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, इसलिए अपनी भावनाओं को वश में रखना बहुत जरूरी है। आपके बोलने वाले स्वभाव को कोई फायदा उठा सकता है, जिसके लिए आपको बाद में परेशानी भी हो सकती है। यदि समय है वे कुछ मामलों में बहुत ही लाभदायक साबित होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस समय युवा वर्गों को अपने क्रोध पर काबू रखना होगा और आपको अपने काम पर पूरा फोकस रखना होगा। आप जो भी करना चाहते हैं उनमें आपको सफलता जरूर प्राप्त होगी। प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह है जो समय है वे आपके लिए अति उत्तम साबित होगा, क्योंकि रिश्तों में यदि पिछले समय से कोई विवाद शुरू था तो वह वह वाद विवाद समाप्त होने वाला है। लव लाइफ पहले के जैसा मधुरता से भरा रहेगा तो वायरस भरपूर रहेगा। कुछ लोगों को अपने लव पार्टनर की याद सताएगी और वे मिलने जुलने भी जा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आप चाहते हैं तो आप उनके लिए कुछ खास उपाय अवश्य ही ने। प्यारे दोस्तों, वहीं आपको बता दें कि आपकी लव पार्टनर की तरफ से भी यदि आपका जन्मदिन है तो कुछ खास चीजें आपको ले सकते हैं। आप अपने लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर भी जा सकते हैं। व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए यह समय अच्छा रहेगा। व्यवसाय के मामले में आप बहुत ही शुभ दिन है, क्योंकि इस समय आपको छुटपुट लाभ के अवसर प्राप्त होते रहेंगे, जिन पर आप अमल करके अच्छा लाभ कमाएंगे। लेकिन इस समय पर आप अपने विरोधियों से बहुत ही ज्यादा सौदा नहीं, क्योंकि वे आपके बनते कामों में रोढ़ा अटका की पूरी कोशिश करेंगे। इस समय आपके जीवन में जो तरक्की होगा उसे देखकर आपके विरोधी बहुत ही हैरान रह जाएंगे और पूरी तरह से बौखला जाएंगे और इसीलिए आपके कामों में रोढ़ा अटका खाने का कोशिश करेंगे। आपको पुराने अनुबंधों का पूरा लाभ मिलने वाला है। इसके साथ ही आपके अंदर लोगों के लिए बहुत ही दया की भावना रहेगी। प्यारे दोस्तों, इस समय आय की बढ़ोतरी होगी, आपको धन प्राप्त होगा, लेकिन साथ ही खर्चों में वृद्धि यह समय लेकर आ रहा है। यदि आप इन खर्चों पर लगाम लगा लेंगे तो भविष्य के लिए आप बहुत ही अच्छा काम करने में कामयाब रहेंगे। यदि आप किसी प्रॉपर्टी डीलिंग का कार्य कर रहे हैं तो इसमें आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। आपको बहुत ही ध्यान देना होगा कि आप जिस प्रॉपर्टी को देख रहे हैं क्या वह प्रॉपर्टी सही है। कभी भी किसी के साथ छल बल ना करें।
इस समय आप अपने सुख सुविधाओं की वस्तु की कोई खरीदारी कर सकते हैं जिनमें अच्छा खासा धन खर्च होगा। सन डांस यदि कोई गलती हुई है तो आप उन्हें माफ कर दें, न कि उन्हें दांते और चिल्लाए। कारोबारियों को इस शो में अच्छा खासा लाभ मिलेगा। सहकर्मियों का सहयोग आपको पूरा मिलेगा, जिसके चलते सहकर्मी भी आपसे प्रसन्न होंगे और आप भी सौंपा में से प्रसन्न होंगे। इस समय प्यारे दोस्तों, जो लोग साझेदारी में व्यवसाय करते हैं उन लोगों को अपने पार्टनर की पूरी निगरानी बनाए रखनी होगी, क्योंकि आपका पार्टनर आपकी पीठ पीछे कुछ ऐसा कार्य कर सकता है जिसके बारे में बाद में पता चलने पर आपको बड़ा ही दुख होगा। इस समय प्यारे दोस्तों, व्यवसाय से संबंधित कुछ योजनाओं को बनाने के लिए यह समय अच्छा रहेगा। यदि आप कुछ नया करने की कोशिश कर कर रहे हैं और उनमें काफी समय व्यतीत कर दिए हैं तो अब आपको में सफलता मिलेगी। यदि आपके पिछले समय से कुछ पुराने कर्ज हैं तो आपको अब उनसे भी मुक्ति मिल जाएगी। आप अपने घर में किसी प्रकार का पूजा पाठ, हवन, कीर्तन, भजन आदि कराने का आयोजन करा सकते हैं। इसके साथ ही आपके घर परिवार में किसी प्रियजन का आना जाना लगा रहेगा। इस समय धन से संबंधित और परिवार से संबंधित कोई खुशखबरी यह समय लेकर आ रहा है। यदि आप कोई नया संपत्ति या वाहन खरीदना चाहते हैं तो आपको यह बड़ा सपना बहुत ही जल्द पूरा हो जाएगा। इस समय आपके प्रेम व्यवहार को देखकर आपके मित्रों की संतों यदि बात की जाए, आपके सावधानियों की, आपकी गलती की, तो प्यारे दोस्तों, इस समय में आपको किसी की भी बुराई नहीं करनी है। किसी के लिए अपने मन में ईर्ष्या की भावना बिल्कुल भी नहीं रखनी है। किसी के लिए आप और शब्द बिल्कुल ना बोले। साथ ही आपको अपने क्रोध पर इस समय में बहुत ही काबू रखना होगा, क्योंकि आप जाने अनजाने में अपने क्रोध में आकर कुछ ऐसे शब्द का प्रयोग कर जाते हैं जिसके चलते सामने वाले का दिल दुखी हो जाता है। यूं कहे तो आपको किसी का भी इस समय में दिल नहीं दुखाना है। वही व्यापार की दृष्टि से देखा जाए तो आपको इस समय बहुत ही बड़ा आर्थिक लाभ होने जा रहा है, जिसके चलते आपका आत्मविश्वास पहले से मजबूत हो और आपको अपने व्यापार में जो लाभ होगा उसके चलते आपका खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। इस समय आपका व्यवहार ही आपके आसपास के लोगों को आकर्षित करेगा। लोग इस समय आपसे जुड़ने का भी प्रयास करेंगे। इस समय आपके जीवन का जो भी संकट, समस्या, परेशानियां हैं वह सभी दूर होने वाली है। लेकिन आपको इस समय अनावश्यक के खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखना होगा। आप अपने पैसों का सही इस्तेमाल करें, सही जगह पर लगाएं और खर्च करने के बजाय आप बचत की ओर ज्यादा ध्यान दें। इस समय आपको अपने जीवन में कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, जो आप बखूबी सीखने के लिए तैयार रहेंगे। वहीं नौकरी पेशा जातकों को तरक्की मिलने के कई सारे औस मिलने वाले हैं। ऐसी प्रबल संभावनाएं नजर आ रही हैं। जो लोग राजनीतिक क्षेत्र से से जुड़े हैं उन्हें किसी बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है, जिसके चलते लोग आपकी जमकर तारीफें करेंगे, साथ ही आपको खूब बधाइयां देंगे। यह समय आपको कई सारे क्षेत्रों में बहुत ही अच्छे अच्छे परिणाम देने वाले हैं। दफ्तर में आपको सीनियर का सहयोग मिलेगा, लेकिन वही जो आपके जूनियर है, यानी कि जो आपसे छोटे कर्मचारी हैं, वे आपके तरक्की को देकर जलने वाले हैं। ऐसे में कुछ सीनियर्स आपके शत्रु भी बनने वाले हैं। इस बात का विषय ध्यान रखें। इस समय में आप अपने जीवन की कुछ गुप्त बातों को किसी के साथ शेयर ना करें, किसी को ना बताएं, नहीं तो आपके लिए बाद में समस्या हो सकती है। जिन विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में कोई परेशानियां हैं, कोई समस्याएं हैं, जिनका हल नहीं निकल रहा है, तो वे अपने माता-पिता या किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह ले सकते हैं। इस समय यदि किसी बात को लेकर आपको तनाव है तो वह तनाव अब दूर होने वाली है। आप किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का योजना बना रहे हैं, जहां पर आप अपने दोस्त यार या फिर परिवारजन के साथ जा सकते हैं। आमदनी के नए स्रोत बनने वाले हैं। जो लोग जमीन जायदाद से जुड़ा काम करते हैं, इस समय उन्हें भी बड़े लाभ की प्राप्ति होने वाली है। वही यदि आपने बहुत ही लंबे समय से वाहन की खरीदारी का सपना देखा था, जमीन की खरीदारी की इच्छा रखी थी, तो आपका यह सपना, आपका यह इच्छा पूरा होने जा रहा है। इस समय आप अपने किसी बड़े लक्ष्य को बड़े ही आसानी से हासिल करने में कामयाब होने वाले हैं। जो लोग नौकरी में बदलाव करने की सोच रहे हैं, नौकरी को छोड़कर नया नौकरी करने की सोच रहे हैं, तो आपके लिए यह समय अच्छा है, क्योंकि आपको एक नया अवसर मिलने वाला है। वहीं इस समय दूसरों की बातों में आपको नहीं आना है, क्योंकि कोई आपको गलत सलाह दे सकता है जो आपके सफलता के मार्ग से भटका सकता है। वहीं यदि वैवाहिक जीवन की बात की जाए, पारिवारिक जीवन की बात की जाए, तो आप अपने परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत करने वाले हैं। जीवन साथी आपसे बहुत ही ज्यादा आकर्षित होने वाला है। वहीं आपका जीवन साथी आपको नए दिल में चल रही बातों को भी बताएगा, जिसे सुनकर आप बहुत ही खुश रहेंगे। यदि आपके घर परिवार में कोई अविवाहित जातक है, तो उनके विवाह तय होने की संभावना बहुत ही अधिक नजर आ रही है। लेकिन इस बात को किसी को ना बताएं, नहीं तो वे विवाह में बाधाएं डाल सकता है। वहीं भाई बहनों के साथ आपके रिश्तों में मजबूती आएगी। किसी दूर रह रहे रिश्तेदार से कोई शुभ सूचना की प्राप्ति हो सकती है। और यदि आपके घर में कोई विदेश जाने की प्लानिंग कर रहा है, तो उनकी यह इच्छा भी पूरी होने वाली है। वहीं प्रेम जीवन में जी रहे जातकों की बात की जाए तो उनके बीच सब कुछ बढ़िया रहने वाला है। यदि आप प्रेम जीवन से जुड़ा कोई फैसला लेने जा रहे हैं, तो आपको उस पर विचार विमर्श जरूर करना होगा। किसी भी फैसले में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना दिखाए। वही कुछ प्रेमी।
करेंगे, संख्या में वृद्धि होगी। यूं कहें तो आपके इस दौरान नए नए मित्र बनने वाले हैं, लेकिन ध्यान रखें कि आप उनसे अपने मन में चल रहे बातों को ना बता दें, अपने परेशानियों का नाम बताएं। केवल और केवल आप इस समय उनके साथ मौज मस्ती कर सकते हैं तो आपके लिए बेहतर होगा। इस समय पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से यह समय अच्छा रहेगा। आप जीवन साथी के साथ कदम से कदम मिलाकर खड़े होंगे, जिसके कारण आपके रिश्तों में और भी ज्यादा मजबूती आएगी। यदि आपने न जीवन साथी से पैसों का उद्धार लिया था तो आप उन्हें प्रेम से लौटा दें तो बहुत ही बरहिया रहेगा। इस समय आपके किसी खास करीबी रिश्तेदार के द्वारा कोई खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। जी हां प्यारे दोस्तों, इस समय आपको अलाना क्षेत्रों से अलग अलग लाभ मिल सकते हैं। लेकिन यदि शौच जाने की बात की जाए तो प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको किसी भी व्यक्ति के ऊपर आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना है, फिर चाहे वे आप कितना भी खास हो, और इसके चलते आपको अपने मन में चल रही किसी भी योजना के बारे में नहीं जानकारी देना है, किसी भी खुशी के बारे में अभी नहीं बताना है, जब तक कि वह खुशी आपको पूरी तरह से प्राप्त ना हो जाए। इस समय प्यारे दोस्तों, यदि पारिवारिक विवाद है, बंटवारे को लेकर कोई वाद विवाद चल रहा है, तो उनमें भी आवाज को इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। यदि आपको संतान से जुड़ा कोई फैसला लेना पड़े या फिर उनके कैरियर से संबंधित या उनके विवाह से संबंधित, तो ऐसे मामले में बहुत जल्दबाजी ना दिखाएं, इत्मीनान से सोच विचार करके के ही कोई फैसला करें। वहीं विद्यार्थियों को अपने पढ़ाई पर पूरा फोकस बनाए रखना होगा, तभी वह किसी परीक्षा में आसानी से जीत हासिल कर पाएंगे। मैं आपको पढ़ाई में लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इस दौरान आपके आसपास कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो आपको आपकी पढ़ाई से मन को भटकाने का प्रयास कर रहे हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, इसलिए आपको बहुत ही सावधानी रखनी होगी। कार्य क्षेत्र में आपको न कामों से अपने उच्च अधिकारियों का दिल जीतने में कामयाब रहने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, इस समय कोई भी काम को भाग्य के भरोसे बिल्कुल ना करें, नहीं तो वे काम आपका बीच में लटक सकता है, उसमें आपको नुकसान हो सकता है। जो भी अपना दिमाग का इस्तेमाल करके करेंगे तो आपके लिए बरहिया रहेगा। इस समय यदि कुछ ऐसे कार्य हैं जिनमें आपको समझ नहीं आ रहा है कि यह काम करो या ना करो, करो तो कैसे करूं और नहीं करना है तो कैसे ना करो। आप इस समय किसी बात को लेकर वह दुविधा में है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं, जिसके चलते आप थोड़ा सा परेशान हैं अपने जीवन में नहीं, लेकिन आप अपने जैसे पूछेंगे तो आपको हर सवालों का जवाब जरूर मिलेगा। जो दिल कहे उसे कार्य को करेंगे तो बेहतर होगा।
इससे आपको मानसिक तनाव भी नहीं होगा। इस समय आपके ऊपर यदि कोई बड़ी जिम्मेदारी है, इन जिम्मेदारियों को अपने ऊपर बिल्कुल ना होने दें। वही नौकरी पेशा जातकों को इस समय के बदलाव की योजना बना रही है, लेकिन फिर भी आपको पुरानी नौकरी में टिके रहना ही बेहतर होगा। इसमें यदि कोई व्यक्ति आपसे उधार लेने आए, उधार लेने वाले से बचे। जी हां प्यारे दोस्तों, इस समय आप किसी को उधार नहीं देना है। और यदि आप किसी से लेना चाहते हैं कि थोड़ा सोच विचार करके ले, क्योंकि हो सकता है कि आप उस धन को उतारने में थोड़ा सा असफल। इसके साथ ही प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि जो लोग राजनीतिक क्षेत्र में कार्यरत हैं वे अपना पार्टी बदल सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि इसमें आपको वह सम्मान नहीं मिल रहा है शायद जो आपको चाहिए। और उसी के साथ प्रेम जीवन में जी रहे लोगों का यह समय रोमांस से भरपूर रहेगा। आप अपने लव पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताने वाले हैं। आपका पार्टनर उस दौरान आपसे बहुत ही प्यार भरी बातें करेगा, जिसे देख रहा बड़ी बड़ा ही प्रसन्न रहेंगे और यह बातें आपको और भी ज्यादा करीब लेकर आएगा। कुछ लोग नया नाम मेल मुलाकात करने जा रहे हैं, पहली बार जो मुलाकात करने जा रहे हैं तो उन लोगों को अपने पार्टनर के लिए कुछ उपहार ले लेना चाहिए। वहीं जोन नए नए प्रेम संबंधों में बंधे हैं, उन लोगों का रिलेशन लीव इन रिलेशनशिप बन सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, उसी के साथ प्यारे दोस्तों आपको बता दें कि समय आपको अपने सेहत का बहुत ही ज्यादा ध्यान रखना होगा। इस समय यदि आपके सेहत में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नजर आ रही है तो आप किसी अच्छे चिकित्सक के पास जल्द से जल्द जाकर परामर्श ले लें था। किसी बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। कोई बहुत बड़ी गंभीर बीमारी उस छोटी सी समस्या का रूप ले सकती है, इसलिए सेहत को लेकर कोई भी लापरवाही इस द्वारा ना करें। प्यारे दोस्तों, संभव है कि आपको पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, या फिर आपको आंखों से या डांटा तो से या फिर ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई समस्या देखने को मिल सकती है। इसका आपको बहुत ही ध्यान रखना होगा। प्यारे दोस्तों, जिस प्रकार आप परिवार का व अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं, उसी प्रकार आपको भी अपने ऊपर ध्यान रखना होगा। इसके साथ ही आप अपने परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आप कहीं घूमने जाने की पूरी योजना बना चुके हैं तो आपको बता दें कि घूमने के लिए आप अपने वाहन का प्रयोग ना करें। वाहन चलाने में सावधानी बरतना होगा, अन्यथा कोई दुर्घटना हो सकती है और आपको शारीरिक छूत का सामना करना पड़ सकता है। बेहतर होगा कि आप किसी वाहन के द्वारा यात्रा करें तो अच्छा हो।
वहीं नौकरी पेशा वाले जातकों का यह मैं थोड़ा उतार चढ़ाव से भरा रहेगा, क्योंकि आज के अंदर किसी बात को लेकर चिड़चिड़ापन रहेगा, गुस्से की भावना रहेगी, जिसके चलते आपका आपके अधिकारियों से कोई बहस हो सकता है। ऐसे में आपको अपने क्रोध पर काबू रखना होगा, अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। इस समय प्यारे दोस्तों, आपके जूनियर और सीनियर का सहयोग भरपूर मात्रा में मिलेगा। अगले तीन दिन और यह समय आपके जीवन में एक अद्भुत परिवर्तन लाने वाला है। देखिए दोस्तों, जब हम देवी शक्ति और भोलेनाथ की बात करते हैं तो यह केवल एक आध्यात्मिक शक्ति नहीं है, बल्कि यह आपके जीवन के हर क्षेत्र में सफलता और समृद्धि का प्रतीक है। यह शक्ति आपके जीवन की दिशा को बदलने वाली है और आने वाले अगले तीन दिनों में आपके जीवन में जो सबसे बड़ा परिवर्तन आने वाला है वह है अद्भुत खुशियों की बौछार। इस समय पर देवी शक्ति और भोलेनाथ खुद आपके साथ खड़े हैं, आपकी हर कठिनाई को समाप्त करने और आपको नए रास्तों की ओर ले जाने के लिए तैयार हैं। तो अब बात करते हैं कि यह देवी शक्ति और भोलेनाथ आपके जीवन में आने वाले तीन दिनों के भीतर कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां लेकर आ रहे हैं। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण सपना जो आपके जीवन में सच होने वाला है वह है पैसा। दोस्तों, अगली बड़ी खुशखबरी यही है कि आपकी आर्थिक स्थिति में चमत्कारिक बदलाव आने वाला है। हो सकता है कि आप लंबे समय से किसी बड़े धन लाभ का इंतजार कर रहे हों या फिर कोई ऐसा अवसर आपकी ओर आ रहा हो जिसे आप अब तक देख नहीं पा रहे थे, लेकिन अब भोलेनाथ और देवी शक्ति की कृपा से वह समय आ चुका है जब आपकी आर्थिक स्थिति में तेजी से सुधार होने वाला है। पैसा अब आपकी ओर तेजी से आने वाला है और वह भी ऐसे रूप में कि आप खुद इसे देखकर चौंक जाएंगे। यह समय है जब आप अपने सपनों को साकार होते हुए देखेंगे। वह बड़ा सपना जो आपने देखा था वह अब सच होने जा रहा है। हो सकता है कि आपको अचानक से किसी पुराने निवेश से लाभ मिले या फिर कोई ऐसा मौका मिले जो आपकी आर्थिक स्थिति को पूरी तरह से बदल दे। पैसा अब आपकी ओर आ रहा है, लेकिन इसके साथ ही आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी होंगी। सबसे पहले भोलेनाथ का ध्यान करना न भूलें। जब भी आपको धन लाभ की खबर मिले तुरंत भोलेनाथ को धन्यवाद करें और उनके चरणों में बेलपत्र और जल चढ़ाएं। ऐसा करने से यह सुनिश्चित हो जाएगा कि यह पैसा आपके जीवन में स्थायित्व लाएगा और लंबे समय तक आपके साथ रहेगा। अब दोस्तों, अगली खुशखबरी है गाड़ी और बंगले की। बहुत से लोग ऐसे हैं जो लंबे समय से एक नए घर या गाड़ी का सपना देख रहे हैं। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो अब वह समय आ चुका है जब आपका यह सपना सच होने वाला है।
अगले तीन दिनों के भीतर आपको इस दिशा में कुछ नया सुनने को मिलेगा। हो सकता है कि आपको किसी प्रॉपर्टी का ऑफर मिले या फिर कोई ऐसा अवसर आए जिससे आपका घर का सपना पूरा हो सके। याद रखें, यह समय आपके सपनों को साकार करने का है, इसलिए भोलेनाथ और देवी शक्ति की कृपा से आप इस मौके का पूरा फायदा उठाएं। अगर आप गाड़ी खरीदने का सपना देख रहे थे तो यह समय उसके लिए भी बेहद शुभ है। भोलेनाथ और देवी शक्ति की कृपा से आपको इस दिशा में भी कोई नई खुशखबरी मिल सकती है। हो सकता है कि कोई अप्रत्याशित ऑफर आए या फिर कोई ऐसा सौदा मिले जो आपको बेहद फायदे का लगे। गाड़ी और बंगले की यह खुशखबरी आपके जीवन में स्थायित्व और समृद्धि लाने वाली है। लेकिन याद रखें, जब भी आप इस दिशा में आगे बढ़ें तो भोलेनाथ का ध्यान करें और उनसे मार्गदर्शन मांगें। उनकी कृपा से ही आप सही निर्णय ले पाएंगे और अपने सपनों को साकार कर पाएंगे। अब बात करते हैं अगले बड़े सपने की, जो है प्यार। दोस्तों, अगर आपके जीवन में प्रेम की कमी महसूस हो रही थी या फिर आप किसी विशेष व्यक्ति का इंतजार कर रहे थे तो यह समय आपके लिए बेहद खास है। अगले तीन दिनों में आपके प्रेम जीवन में भी एक बड़ा बदलाव आने वाला है। यह देवी शक्ति और भोलेनाथ की कृपा से ही संभव हो सकेगा कि आपका प्रेम जीवन खुशियों से भर जाए। अगर आप किसी से मिलना चाहते थे तो अब वह समय आ गया है जब वह व्यक्ति आपके जीवन में वापस आ सकता है। यह वह समय है जब आपका रिश्ता और भी मजबूत होगा और आप दोनों के बीच का प्रेम और भी गहरा होगा। देखिए दोस्तों, जब भोलेनाथ और देवी शक्ति की कृपा होती है तो प्रेम जीवन में समृद्धि आना तय है। हो सकता है कि आपके रिश्ते में कुछ समय से कोई कठिनाई चल रही हो, लेकिन अब वह समय आ गया है जब सारी बाधाएं दूर होंगी और आपका प्रेम जीवन नए रंगों से भर जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको ध्यान रखना होगा कि आप भोलेनाथ की कृपा को हमेशा अपने साथ बनाए रखें। रोजाना उनके मंत्रों का जाप करें और उन्हें सच्चे मन से याद करें। उनकी कृपा से आपके प्रेम जीवन में स्थायित्व और खुशहाली आना निश्चित है। अगला बड़ा सपना जो पूरा होने वाला है वह है नौकरी या करियर में सफलता। अगर आप लंबे समय से किसी नए अवसर की तलाश कर रहे थे या फिर प्रमोशन का इंतजार कर रहे थे तो यह तीन दिन आपके जीवन में वह मौका लेकर आएंगे। भोलेनाथ की कृपा से आपके करियर में एक बड़ा बदलाव आने वाला है। आपको ऐसा अवसर मिलेगा जो आपके करियर को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। यह वह समय है जब आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलेगा और आप अपने सपनों को साकार होते देख पाएंगे। दोस्तों, जब हम जीवन के हर क्षेत्र की बात करते हैं तो यह समय आपके लिए बेहद खास होने वाला है।
चाहे वह पैसों की बात हो, गाड़ी बंगले का सपना हो, प्यार या नौकरी की बात हो, हर क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। लेकिन इसके साथ ही आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि आप भोलेनाथ की कृपा को हमेशा अपने साथ बनाए रखें। उनकी कृपा से ही यह संभव हो सकेगा कि आप अपने सपनों को साकार होते देख सकें। जब हम देवी शक्ति और भोलेनाथ की कृपा की बात करते हैं तो यह सिर्फ आध्यात्मिक आशीर्वाद ही नहीं होता, बल्कि उनके द्वारा दिए गए कुछ विशेष उपाय भी होते हैं जो आपके जीवन में अद्भुत परिवर्तन ला सकते हैं। कई बार हम जीवन की छोटी-छोटी समस्याओं में उलझ जाते हैं, लेकिन अगर हम सही टोन और टोटके अपनाएं तो हम उन कठिनाइयों से आसानी से बाहर निकल सकते हैं। इन उपायों को आप अपने जीवन में अपना सकते हैं और देखेंगे कि किस तरह से आपकी समस्याएं धीरे-धीरे समाप्त होती जा रही हैं। सबसे पहला उपाय जो आपको अपनाना चाहिए वह है रोजाना सुबह स्नान के बाद भोलेनाथ का ध्यान करते हुए शिवलिंग पर जल अर्पित करना। यह एक अत्यंत सरल लेकिन बेहद प्रभावी उपाय है। जब आप सच्चे मन से भोलेनाथ की पूजा करते हैं तो वह आपके जीवन की हर कठिनाई को दूर करने में मदद करते हैं। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय एयूएम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और अपनी मनोकामनाएं भोलेनाथ के सामने रखें। यह उपाय आपको शांति और सफलता दोनों प्रदान करेगा, चाहे वह आर्थिक समस्या हो, प्रेम संबंधी समस्या हो या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कठिनाई हो। एक और बहुत ही कारगर टोटका है देवी शक्ति की कृपा को पाने के लिए मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर चमेली के तेल का दीपक जलाना। यह उपाय न केवल आपकी शारीरिक और मानसिक शक्ति को बढ़ाता है, बल्कि आपके जीवन से नकारात्मक ऊर्जाओं को भी दूर करता है। हनुमान जी की कृपा से आप जिस भी समस्या से जूझ रहे होंगे उसमें तेजी से सुधार दिखेगा। अगर आप किसी दुश्मनी या नकारात्मक प्रभाव से परेशान हैं तो यह उपाय विशेष रूप से लाभकारी होता है। इसे अपनाकर आप अपने जीवन में एक अद्भुत परिवर्तन देखेंगे। पैसों की समस्या दूर करने के लिए एक बेहद सरल उपाय है कि आप गुरुवार के दिन घर के पूजा स्थल में पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु की प्रतिमा के सामने एयूएम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। यह उपाय आपको आर्थिक समृद्धि की ओर ले जाएगा और आपके जीवन में धन का आगमन सुनिश्चित करेगा। साथ ही अपने घर के मुख्य दरवाजे के पास एक छोटा सा घी का दीपक रोजाना जलाएं। इससे देवी लक्ष्मी का वास आपके घर में होगा और आपके धन संबंधी सभी कष्ट दूर होंगे। अब बात करते हैं प्रेम जीवन को मजबूत करने के उपाय की। अगर आप अपने रिश्ते को और भी गहरा और स्थायी बनाना चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा करते हुए गुलाब के फूल अर्पित करें। इस उपाय से आपके रिश्ते में मधुरता और स्थायित्व आएगा।
इसके साथ ही यदि आपके रिश्ते में कोई तनाव चल रहा है तो चावल के दाने लेकर उन पर हल्दी का तिलक लगाएं और उन्हें मां लक्ष्मी के चरणों में अर्पित करें। यह टोटका आपके प्रेम संबंधों में आए हुए सभी तनाव और समस्याओं को दूर करेगा और आपके रिश्ते को और भी मजबूत बनाएगा। घर में सुख शांति और समृद्धि बनाए रखने के लिए एक और विशेष टोटका है। हर शनिवार को पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और वृक्ष के चारों ओर कच्चा धागा बांधकर परिक्रमा करें। यह उपाय आपके घर की सभी नकारात्मक शक्तियों को दूर करेगा और आपके जीवन में सुख शांति लेकर आएगा। इसे नियमित रूप से करने से घर के सदस्यों के बीच आपसी समझ और प्रेम बढ़ेगा, साथ ही घर में समृद्धि का वास भी होगा। इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई बड़ा सपना है, जैसे गाड़ी खरीदना, घर लेना या फिर कोई बड़ा निवेश करना है, तो पूर्णिमा की रात को चंद्रमा को अर्घ्य दें। यह उपाय आपकी इच्छाओं को जल्दी पूरा करने में मदद करेगा। पूर्णिमा की रात को शिवलिंग पर दूध अर्पित करना भी बेहद शुभ माना जाता है, जिससे आपके सभी रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। जब भी आप किसी बड़े निर्णय की ओर बढ़ रहे हों तो इस उपाय को अवश्य अपनाएं। इस तरह से दोस्तों, ये छोटे-छोटे टोटके आपके जीवन में बड़ी-बड़ी समस्याओं को हल कर सकते हैं। यह देवी शक्ति और भोलेनाथ की कृपा के साथ-साथ आपके समर्पण और श्रद्धा पर भी निर्भर करता है। जब आप इन उपायों को सच्चे मन से करते हैं तो आपकी हर समस्या का समाधान स्वतः ही निकल आता है और आपका जीवन सफलता और समृद्धि से भर जाता है। तो दोस्तों, यह था आज का विशेष संदेश। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव लिखकर भोलेनाथ का आशीर्वाद प्राप्त करें। जय भोलेनाथ।